नमस्कार बहुत स्वागत आपका जी पंजाब हरेणा हिमाचल पर मैं हूँ आपके साथ जोती ठाकुर और सबसे पहले रुख करेंगे इस बड़ी ख़बर का पंजाब ग्रे विवा के अडिशनल चीफ सेक्रेटरी ने यूपी ग्रे विवा के अडिशनल चीफ सेक्रेटरी अब नीश अवस्ती को बाहु बली बिधायक मुक्तार अंसारी का हैंड ओवर लेने के लिए पत्र लिखा है मुक्तार अंसारी पंजाब की रूपनगर जेल में बंध है जिसके डर से कापता था पूरवांचल जिसके नाम से उत्तर प्रदेश में थी दहशत लूट, हत्या और फिरोती के दरजनों अपराद वो माफिया यूपी आने से डर रहा है लेकिन नहीं काम आई कोई भी बहाने बाजी शुरू हुआ यूपी लाने का कॉंड़ों कुख्या के सामराजी पर सबसे बड़ी स्ट्राइक 25 करोड 92 लाग 76 अजारत की संपत्ति हमने गैंग्स्टर में जब की बासप से अधिक लोगों का खिलाफ गैंग्स्ट्राइक की कारवाई भी की माफिया के आतंग पर प्रशासन का हंट है तो अब तो यूपी जाना ही होगा जिहां मुखतार अंसारी को वापिस उत्रप्रदेश भेजने को लेकर अब तयारी पकी है क्योंकि पंजाब ग्रेव अभाग के अडिशनल चीफ सेकरेटरी ने यूपी ग्रेव अभाग के अडिशनल चीफ सेकरेटरी अब नीश अवस्ती को वहवली विधायक मुखतार अंसारी का हैंड ओवर लेने के लिए फत्र लिखा है मुखतार अंसारी पंजाब की रूपनगर जिल में बंद है जिसे सुप्रीम पोर्ट के आदेश के बाद यूपी पुलिस को हैंड ओवर करने की तयारी अब हो रही है इस फत्र में उत्रप्रदेश के A.C.S. से मुखतार अंसारी की खराब सेहत के मधे नजर मेडिकल वबस्ता करने और सुरक्षा के पुखता इंतिजाम करने के लिए भी कहा गया है पंजाब ग्रेवेभाग के A.C.S. ने मुखतार अंसारी के खराब स्वास्ते का जिक्र किया है साथी बारा अप्रेल को मुखतार अंसारी की पेशी होने का भी जिक्र किया है 12 प्रैक को मुखतार अंसारी वीडियो कॉंफरेंसिंग के जरिये महाली कोट में पेश होगा और अरंधपुर साहिश में मुखतार अंसारी से जुड़ी एक बड़ी ख़बर मिल रही है मुखतार अंसारी की पेशी के दुरा निजी एंबुलेंस के प्रियोक का ये पूरा मामला और इस मामले में उत्रप्रदेश पुलिस जाँच के लिए रूप नगर जेल पहुचेगी जिहां रूपनगर जेल पहुंचेगी उत्रप्रदेश की पुलिस जाच की जाएगी जाच टीम उत्रप्रदेश ते पंजाब के लिए रवाना हुई और मुक्तार अंसारी को इंबिलेंस से पेश किये जाने पर जो सवाल खड़े हुए थे उन्हें लेकर जाच करेगी उत्रप्रदेश की पुलिस मुक्तार अंसारी जो की पंजाब के रूपनगर जेल में बंद है मुहाली कोट में भी बीते दिनों उसकी पेशी हुई थी अबार अप्रेल को वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरी एक बार फिर से पेशी होनी है लेकिन उससे पहले आठ अप्रेल से पहले उत्रप्रदेश पुलिस को उसे वापस लेकर जाना होगा अपने साथ क्योंकि इसे लेकार पंजाब सरकार ने पत्र लेकर कहा है कि आठ अप्रेल से पहले पहले मुक्तार अंसारी को वापस लेकर जाया जाए सुप्रीम कोट के आदेश के बाद अब पंजाब सरकार की और से पूरी तयारी कर ली गई है मुखतार अंसारी को वापस भेजने की वापस उत्रप्रदेश या भेजने की एक वार एक कई अपराधों को अंजाम देने वाला बहुवली विधायक मुखता भी रहा है और पंजाब के रूप नगर की जेल में बंद वाहुवली विधायक मुखतार अंसारी को यहाँ पर बंद होने के बाद पंजाब सरकार पर भी कई बार सवाल उठी लेकिन आज पंजाब सरकार की और से ये पत्र लिकार यूपी सरकार को कहा गया है जल से जल मुखतार अंसारी को वापिस ले जाया जाए और हम ऐसे बिशाल रगुवाईशी चुट गए लखनों से सिधा लाए विशाल समझा जाए कि मुखतार अंसारी को यूपी वापिस लेकर आने की तैयारी पकी है अब आठ अपरेल से पहले मुखतार अंसारी को उत्तर प्रदेश लाया जाएगा इसको लेकर बकाईदा पंजाब सरकार की तरफ से यूपी सरकार को पत्र लिखा गया है उस पत्र में इस पश्ट कहा गया है कि रूप नगर जेल से ही यूपी पुलिस को कशड़ी दी जाएगी मतलब साफ है कि यूपी पुलिस ही पंजाब से मुखतार अंसारी को लेकर आएगी पंजाब पुलिस उत्तर प्रदेश लेकर नहीं आएगी इसके साथ ही यूपी पुलिस की जो टीम है वो करीब 6 या 7 तरी को माना जा रहा है कि पंजाब पहुंच जाएगी और रूप नगर जेल से ही जो तमाम फॉर्मिल्टी से पूरी करके रूप नगर से ही मुखतार अंसारी को उत्तर प्रदेश लाया जाएगा इसके साथ साथ मुखतार अंसारी की सव्ष्ट नहीं है उनका स्वास ठीक नहीं है ऐसे में चिक इससी जो सिवधा है वह भी उसको ट्रांफर करते बग्ले लिया जाएगा तब इस बात का विशेध ध्यान रखा जाए और जब उसको यूपी ले जाए जारा होगा तो इस पहले पहले मुक्तार अंसारी को लाना है और बांदा जेल में इसको रखा जाएगा फिलाल इसकी पूरी तैयारियां कर ली गई है और अब बस आपचारिक्ता बाकी रहे गए हैं। पहले से पूरी तैयारी कर चुकी होगी। पुलिस के जो विशेश अधिकारी होंगे वो इस टीम में शामिल होंगे और सुरक्षा में कहीं चूक ना हो इस बात को लेकर भी तैयारियां कर ली गई हैं। और आठ तारीक से पहले पहले मुक्तार अंसारी को बांदा जेल शिफ्ट किया जाएगा। मतलब साफ है कि यूपी सरकार की तरफ से पूरी तैयारियां कर ली गई हैं। बस अब एक बिल्कुल विशाला मैंसात अनमौल बजूड़ गए हैं। तैयारी और जिस तरफ से पद्र लिखा गया है पंजाब सरकार की और से क्या समझ़ाजा है पूरी तैयारी मुक्तारं सारी धने की अगर बात की जाए तो स्वालां जो किया ओखड़किय जा तरह यह थे विपक्षी दवारा के पंजाब सरकार जो कर संद गर सकते हैं यूपी को यूपी सरकार को कहीडा कई ना क tendencies हो एक जा जा रहां उनके अपर सब्सक्राइब। किये जा रहे हैं तो उसके लिए भी यूपी से रोपड के लिए एक यूपी से पुलिस एक टीम पूरी जो किया वो रवाना होई है जो की पूरी इन्वस्टिगेट करेगी कि वह एंबुलेंस जो थी वह कहां से थी वह एंबुलेंस में मुक्तार अंसारी को क्यों लाया गया क्या व्याईपी ट्रीट्मेंट पंजाब की जेलों के अंदर मुक्तार अंसारी और अन जो कह दिया उनको दी जा रही है तमाम जो सवाल है इनके जवाब जरूर निकलते आएंगे जब यूपी की जो टीम है वो रूपर पहुंचेगी और अपनी इनिस्टिकेशन की करेगी और साथ ही यह बड़ी ख़बर यही है कि आठ तारीक है का हैंड ओवर दिया जा सकता है यूपी सरकार को यूपी पुल्कुल अन्मोल कॉंग को जो पना देने का अरूप लग रहा था कहीं ने कहीं उसी को उसी प्रेशर के वज़ए से जल्दवाजी समझा जा रहा है मुखतार अन्सारी का तब पुरवांचल के लोग मुखतार अन्सारी को माफिया डॉन कहते थे उससे डरते थे मुखतार अन्सारी अब पंजाब की जेल में बंद है और यूपी आने से डर रहा है दो साल तक यूपी आने से बचने के उसने कई तिकडम लगाए आखरकार की जुगारबाजी काम नहीं आई और उसे अभी यूपी की जेल लाए जाने की तयारी हो रही है मुझों पर ताओ देने वाली मुखतार अंसारी की यह तस्वीर पुरानी है लेकिन अब मुखतार के दिन ऐसे नहीं रह गए है कि वो अपनी मूचों को इतनी बेफिकरी से ताओ दे सकी जो मुखतार अंसारी पूरवांचल में लोगों के लिए डर और डिप्रेशन का नाम था वो मुखतार अंसारी इन दिनों डर और डिप्रेशन के साए में जी रहा है यकिन नहीं आ रहा है तो 31 मार्च की इस तस्वीर को देखिए सफेद कुर्टे में वीलचेर पर मुझूद ये मुखतार अंसारी है खरीब दो साल बाद फिर यूपी के जेल में आएगा मुखतार अंसारी। मुखतार अंसारी को पंजाब की रोपर जेल से यूपी में बांदा की जेल लाने की तैयारी तेज हो गई है। मुखतार को यूपी के जिस बांदा जेल में रखा जाएगा वहां भी मुखतार की सुरक्षा के लिए विशेश तैयारी की गई है। इतना ही नहीं पंजाब से यूपी लाने के लिए भी विशेश इंतजाम किये गए हैं। सरकार मिलके एक विशेश तैय करेंगे मानने उच्तब नयाले के आदेशों के करम में जिससे मुखतार अंसारी को समय बत तरीके से बांदा जेल में शिफ्ट किया जाए। 2019 में पंजाब पुलिस मुखतार को रंगदारी के एक मामले में अपने साथ पंजाब ले गई। और तब से करीब दो साल हो गए मुखतार अंसारी यूपी आने से बचिता रहा। मुखतार अंसारी बार बार खराब सेहत का हवाला दे कर यूपी आने से बचिता रहा। यूपी पुलिस कई बार मुखतार को लेने पंजाब के रोपर जेल पहुँची लेकिन हर बार उसे खाली हाथ लोटना पड़ता था। इस मामले में यूपी सरकार ने सुप्रीम कोर्ट का दर्वाजा खटखटाया और पिछले महिने ही सुप्रीम कोर्ट ने मुखतार अंसारी को यूपी की जेल में शिफ्ट करने का आदेश दिया। वैसे मुखतार अंसारी ने यूपी आने से बचने के लिए एक और चाल चली थी जिसे मुखाली की कोड़ ने शुक्रवार को नाकाम कर दिया मुखतार अंसारी ने मुखाली कोर्ड से मेडिकल बोर्ड बनाने की मांग की थी लेकिन मुखाली की अदालत ने उसकी याचिकाख खारिच कर दी अपने आदेश में मुखाली की अदालत ने कहा कि वो 12 अपरेल को मुखतार के केस को यूपी की जेल से वीडियो कॉनफरेंसिंग के जरिये ही सुनेगी यूपी नहीं लोटने के लिए मुखतार अंसारी की कोई भी तिक्डमबाजी काम नहीं आई और अब उसे वापस उत्तरप्रदेश लोटना ही होगा मुखतार अंसारी को पंजाब से उत्तरप्रदेश की जेल में लाने के लिए एक खास पुलिस टीम का गठन भी किया जा रहा है जिसमें स्टीफ के अधिकारी शामिल रहेंगे इसके लावा गाजी पुर माउ के कुछ तेज तर्रार इंस्पेक्टर भी इस टीम में शामिल होंगे ताकि सुरक्षा के साथ मुखतार अंसारी को पंजाब से यूपी लाया जा सके यूपी आने से पहले मुखतार के गैंक के सदसे अपने आका की सुरक्षा की प्लानिंग करने लगे है सुत्रों से मिली जानकारी के मुखतार के गिरोह के सदसे अपनी जमानत रद करके वापस जेल जाने की तैयारी कर रहे हैं ताकि जेल में मुखतार अंसारी को सुरक्षा दे सकी मुखतार अंसारी कोर्ट के आदेश पर यू पी लाया जा रहा है लेकिन उसके भाई और B.S.P. से सांसर अबजाल अंसारी को इसमें साज़िश की बू नज़र आ रही है होसला बढ़ रहा भाई नियाए में विस्वास रखने वारे लोग चाहते हैं कि हमारे मामलों में अगर हमारे विजु दारोप हैं तो उसका ट्राइल करा लिया जाए नियाले में मुखतार के खिलाब इस वक्त हत्या हत्या की कोशिश दंगों के 47 केश चल रहे हैं जिसमें से कई अब नियाएं की दहलीज पर हैं योगी ने बुल्डोजर मॉडल से मुखतार जैसे अपराधियों का डर कुचल डाला है जो मुखतार कभी अपनी खुली जीप में घुमते जिस राज्य में उसने गुनाहों की कहानी लिखी है अब उसी राज्य में उसके हर गुनाह की सजा मिलने की शुरुआत हो चुकी है ब्यूरो रिपोर्ट जी मीडिया